हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं छोले की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ बिल्कुल अमृतसरी स्टाइल में। तो जिसे आप कुलचे के साथ खाओगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट और मज़ेदार रेसिपी बनकर रेडी होगी। तो इस रेसिपी को हम विदाउट चना मसाला के बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने छः सात घंटे भिगोए हुए चने ले लिए हैं। हमने चनों को करना है बॉयल और बॉयल करने का तरीका हमारा बिल्कुल डिफरेंट है। तो यहाँ पर हमने ऐसा कोई भी कॉटन का कपड़ा ले लेना है। तो एक चम्मच चाय पत्ती डालकर हम इसकी बनाएंगे एक पोटली। इसी पोटली का इस्तेमाल करके हमने चनों को बॉयल करना है। तो बिल्कुल डिफरेंट सी रेसिपी है। तो टेस्ट बिल्कुल हलवाई जैसे आने वाला है। हम चाय की पोटली बनाकर रेडी कर लेंगे। तो अगर आपके पास टी बैग है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए चाय की पोटली हमारी बिल्कुल रेडी है। तो हमने अब चनों को करना है बॉयल। बॉयल करने के लिए हम सबसे पहले डालेंगे इसमें पानी। पानी हम ढाई कप डाल रहे हैं क्योंकि हमारे चने ढाई सौ ग्राम हैं, इसलिए आप पानी अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। चने हमारे अच्छे से डूब जाने चाहिए तो उतना ही पानी ले लेना है आपने। तो देखिए अब ये चाय की पोटली भी जाएगी इसके अंदर और आधा चम्मच डालेंगे हम नमक। तो ढक्कन लगाकर हमने इसको मीडियम गैस पर पाँच छः विसल आने तक इसका वेट करते हैं। इसको हमने मीडियम फ्लेम पर ही बॉईल करना है। तो गैस को कर देते हैं ऑन। तो देखिए विसल आ रही है। तो पाँच छः विसल आने के बाद हम इसको चेक करते हैं। तो देखिए चने हमारे बॉईल हो गए हैं। तो अब हम इसको चेक करके दिखाते हैं। तो देख सकते हैं चने हमारे बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं। ऐसे ही हमने चनों को सॉफ्ट कर लेना है। जो हमने चाय की पोटली डाली थी उसको निकाल देंगे, उसका कोई काम नहीं है। आप इस रेसिपी को कब बना रहे हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और रेसिपी कैसी लगी मुझे अपनी फीडबैक ज़रूर दें। तो इस चनों को हमने एक बर्तन में निकाल कर इसका पानी अलग कर लेंगे और चनों को अलग निकाल लेंगे। तो इसका मसाला रेडी करते हैं। तो हमने इसका मिक्सर जार में डालकर फाइन पेस्ट बनाना है। तो हमने सबसे पहले ले ली है चार पांच कलियां लहसुन की और दो मीडियम साइज़ के प्याज। प्याज हम बाद में भी ऐड करेंगे। तो चार पांच मिर्चें आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितनी भी डालना चाहें। और तीन मीडियम साइज़ के टमाटर, टमाटर हमने ज़्यादा ही ऐड करने हैं। और आधा चम्मच डालेंगे हम जीरा। तो इसको हमने एक फ़ाइन पेस्ट बनाना है। तो ढक्कन लगाकर हम इसका पेस्ट बनाकर रेडी करते हैं। तो देखिए पेस्ट हमारा बिल्कुल रेडी है। तो हमने जहाँ पर मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। तेल को हमने अच्छे से गर्म कर लिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे पेस्ट। इस पेस्ट को हमने अच्छे से भून लेना है। सारा मसाला अच्छे से हमारा भून जाना चाहिए। तो मसाला जब हमारा तेल छोड़ेगा तो इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो हम आज बहुत ही कम मसालों में इस रेसिपी को बना रहे हैं। हम इसमें कोई भी चना मसाला ऐड नहीं कर रहे हैं। तो हमने जहाँ पर डालना है एक चम्मच नमक डाल दिया है। तो नमक हमने पहले भी डाला था तो कम ही डालें। तो आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, तो आधा चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर, और आधा चम्मच हम डालेंगे सौंफ। इसे डालना बिल्कुल मत भूलें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। तो अब हम इस सारे मसालों को अच्छे से भून लेते हैं। तो हल्दी का कच्चापन निकाल लेंगे। सारे मसाले अच्छे से हमारे भून जाने चाहिए। दो तीन मिनट तक हम मसाले को पकाएंगे और आप ढक्कन लगाकर भी मसाला पका सकते हैं। तो मसाला हमारा जितनी देर तक पकेगा तो उतना ही अच्छा कलर आएगा। तो देख सकते हैं हमारा मसाला बिल्कुल रेडी है। तो इसने तेल छोड़ दिया है। जब आपका मसाला बिल्कुल ऐसे हो जाए तो तेल छोड़ने लगे तो समझिए मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है। तो सब्ज़ी का टेस्ट उतना ही अच्छा आएगा जितना हमारा मसाला भुनेगा अच्छा। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे कसूरी मेथी। इसे डालने से बहुत ही अच्छी खुशबू और टेस्ट आएगा, तो आप इसे ज़रूर डालें। तो इसे करते हैं मिक्स। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी हमने वही लिया है जो हमने चनों को बॉईल करने के लिए डाला था, उसी पानी का आपने इस्तेमाल करना है, उसको नहीं फेंकना है। तो देख सकते हैं हमने वही चाय पत्ती का पानी लिया है और अब हम इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड कर देंगे। तो इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे। इसमें अच्छे से उबाल आना चाहिए तो हमारी ग्रेवी अच्छी बनेगी। तो सारे मसाले इसमें मिक्स हो जाने चाहिए। तो देख सकते हैं अब हम इसमें थोड़ा पानी और ऐड करके इसको अच्छे से बॉईल करते हैं। आप देख सकते हैं इसमें अच्छे से बॉयल आ रहा है। हमने इसको पाँच दस मिनट के लिए ऐसे ही बॉयल होने देना है। इसमें जो मसाले हैं अच्छे से मिक्स हो जाएंगे और ग्रेवी हमारी बिल्कुल रेडी होगी। तो बहुत ही अच्छा कलर आ जाएगा। तो तेल छोड़ दिया है हमारी ग्रेवी ने भी। तो हम इसमें ऐड कर देंगे चने। तो हमने चनों को थोड़ा सा मैश कर दिया है, आप इसको मैशर से मैश कर सकते हैं। तो चने हमारे बिल्कुल गाढ़े बनकर रेडी होंगे। तो आप इसको जितना भी थिक करना चाहते हैं तो देर तक बॉईल करें। तो हमने जहां पर तीन चार मिनट के लिए बॉईल किया है तो हमारे चने बिल्कुल गाढ़े रेडी हुए हैं। तो हमने लास्ट में हरा धनिया और लंबे लंबे स्लाइसेस में कट किए हुए प्याज ऐड कर दिए हैं। तो कच्चा प्याज खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो बहुत ही सब्जी गाढ़ी बनकर रेडी होगी। तो देखिए हमारे चनों का कलर कितना अच्छा आया है। तो इसे आप पूरी, भटूरे, नान और सिंपल रोटी के साथ भी खाओगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। तो अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर ज़रूर करें। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि रेसिपी कैसी लगी। तो काफ़ी रेसिपीज़ मेरे चैनल पर देखने को मिलेगी, आप देख सकते हैं।